हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका mechanical properties of fluid chapter का है। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, two syringes of different cross section without needles. देखिए यहाँ पे ये दो सिरिंज दे रखी है। सिरिंज, सिरिंज का मतलब क्या होता है, इंजेक्शन, ठीक है। एक इंजेक्शन ये है, एक इंजेक्शन ये है, लेकिन यहाँ पे कोई निडल नहीं लगी हुई है, विदाउट निडल, विदाउट निडल लिखा हुआ है। Filled with water are connected with a tightly fitted rubber tube filled with water. यहाँ पे एक रबर ट्यूब लगी हुई है, इससे ये फिटेड हो रखे हैं और इनके अंदर यहाँ पे लिक्विड भरा हुआ है, ये इनकम्प्रेसिबल लिक्विड है, ओके। फिर आगे लिखा है diameter of the smaller piston and larger piston are 1 centimetre and 3 centimetre. तो ये एक स्मॉलर पिस्टन है और एक ये लार्जर पिस्टन है, तो इसका डायमीटर डी वन है, इसका डायमीटर डी टू है, ये हमें गिवन है। तो डी वन जो डायमीटर दे रखा है वो 1 सेंटीमीटर दे रखा है, डी टू जो डायमीटर दे रखा है वो 3 सेंटीमीटर दे रखा है, एक 3 सेंटीमीटर है, एक 1 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो सबसे पहले इसे मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, इसे 100 से डिवाइड कीजिए, मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, इसे भी 100 से डिवाइड कीजिए, मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा, ओके। देन ये हो जाएगा आपका 0.01 मीटर और ये भी हो जाएगा आपका 0.03 मीटर। चलो रेडियस भी निकाल लेते हैं इसका, आर वन कितना हो जाएगा, ये 0.01 डिवाइडेड बाई 2 मीटर, ठीक है। और यहाँ पे का जो रेडियस हो जाएगा, डायमीटर्स की ही हेल्प से हम रेडियस निकाल लें, 0.03 डिवाइडेड बाई 2 मीटर, ओके। आगे क्या लिखा है देखो, क्वेश्चन में पूछ रहा है हमसे, find the force exerted on the large larger piston when a force of 10 newton is applied to the smaller piston. देखो 10 न्यूटन का फोर्स जो स्मॉलर पिस्टन में अप्लाई हो रहा है, ये एक स्मॉलर पिस्टन है, ये लार्जर पिस्टन है, लेकिन इस स्मॉलर पिस्टन में क्या हो रहा है, ये स्मॉलर पिस्टन में जो है 10 न्यूटन का फोर्स अप्लाई हो रहा है, ये एफ वन, ऐसे हम इसे प्रेस कर रहे हैं, दबा रहे हैं। तो दबाने से क्या हो रहा है, यह ये पिस्टन क्या हो रहा है, नीचे की तरफ मूव करेगा, मूव इनवर्ड मूव करेगा। तो यहाँ पे 10 न्यूटन का फोर्स लगा रहा है। हमसे पूछ रहा है कि find the force exerted on the larger piston. तो ये जो लार्जर पिस्टन है, इस लार्जर पिस्टन में ऊपर की तरफ एक फोर्स लग रही होगी, तो यही एफ टू फोर्स हमें निकालनी है, ठीक है, यही हमें कैलकुलेट करनी है। एक्चुअल में होता क्या है कि जब हम यहाँ पे एफ वन फोर्स लगाएंगे, इसे दबाएंगे, तो यहाँ पे प्रेशर एक्सर्ट होगा, यहाँ पे इस जगह में प्रेशर एक्सर्ट होगा इस लिक्विड में। तो मान लो लिक्विड में पी प्रेशर एक्सर्ट हुआ, तो लिक्विड इनकम्प्रेसिबल है, तो हर जगह ये पी प्रेशर क्या हो जाएगा, ट्रांसमिट हो जाएगा। पी प्रेशर, ये जो पी प्रेशर यहाँ पे एक्सर्ट हुआ इस फोर्स की वजह से, यहाँ लिक्विड में पी प्रेशर एक्सर्ट होगा, पी प्रेशर यहाँ भी पहुंच जाएगा, यहाँ भी पहुंचेगा, यहाँ भी पहुंचेगा, हर जगह पहुंचेगा, यहाँ भी पहुंच जाएगा, ठीक है। तो ये पी प्रेशर यहाँ भी पहुंच गया, यहाँ पे भी पी प्रेशर पहुंच गया, लेकिन यहाँ पे का जो पी प्रेशर है वो large area of cross section पे एक्ट कर रहा है। यहाँ पे small area of cross section था, यहाँ पे लार्ज है, तो इस एंड में भी पी प्रेशर था, यहाँ भी पी प्रेशर था, लेकिन यहाँ पे लार्ज एरिया पे लग रहा है, large area of cross section पे लग रहा है, तो यहाँ पे का जो फोर्स होगा वो ग्रेटर होगा, ठीक है, एफ टू ग्रेटर होगा। हमें इसी एफ टू को फाइंड भी करना है। तो हमें पता है, हम यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट लगाएंगे कि हमें पता है कि लिक्विड के अंदर यहाँ पे जो प्रेशर होगा पी प्रेशर, और यहाँ जो प्रेशर होगा पी प्रेशर, वो सेम रहेगा। दोनों एंड में प्रेशर क्या रहता है, लिक्विड के अंदर सेम रहता है, ठीक है।
तो यहाँ पे आ जाएगा आपका प्रेशर जो रहेगा दोनों एंड में सेम रहेगा, P is equal to P. तो P अगर मैं यहाँ पे का प्रेशर निकालूं तो वो कैसे निकालूंगा, F one divided by A one. ये वाला area of cross section A one है, ये वाला एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या है, ए टू है। तो ये P हो जाएगा आपका force F one divided by A one, ये हो जाएगा आपका F two divided by A two हो जाएगा। नाउ हमें यहाँ पे ये एफ टू निकालना है, ठीक है। तो F two is equal to हो जाएगा आपका A two into F one divided by A one. अब जस्ट हमें वैल्यू पुट करनी है, बाकी कुछ नहीं करना है। यहाँ पे F two is equal to हो जाएगा पाई, पाई आएगा यहाँ पे आर टू का स्क्वायर इंटू एफ वन, ये हो जाएगा आपका पाई आर वन का स्क्वायर, पाई से पाई कट जाएगा। यहाँ पे are to कितना निकाला था हमने, zero point zero three divided by two, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कीजिए zero point zero three divided by two into zero point zero three divided by two into F one कितना है, एफ वन हमें यहाँ पे गिवन है, देखो एफ वन हमें यहाँ पे गिवन था, एफ वन हमें यहाँ पे ये है गिवन, देखो टेन न्यूटन दे रखा है ना, स्मॉलर पिस्टन पे लग रहा था ये। When a force of ten newton is applied to the smaller piston, इस स्मॉलर पिस्टन पे एफ वन लग रहा था, ये टेन न्यूटन हमें दे रखा था। तो यहाँ पे ये टेन आ जाएगा डिवाइडेड बाय आर वन कितना दे रखा है, zero point zero one divided by two, zero point zero one divided by two, zero point zero one divided by two, ये टू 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 कट जाएगा, डेसिमल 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 भी सबके सब हट जाएंगे। तो फाइनली यहाँ पे जो आ रहा है ये तो वन वन हो जाएगा, ठीक है। ये डेसिमल, ये डेसिमल सब कट जाएंगे, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टेन जा नाइन्टी, ये नाइन्टी न्यूटन आ गया। एफ टू कितना आ गया, नाइन्टी न्यूटन आ गया। अब देखो एक और चीज हमसे यहाँ पे पूछी है, if the smaller piston is pushed in, uh, pushed in through six centimetre, how much does the larger piston move out. वो ये कह रहा है कि ये जो स्मॉलर पिस्टन है, हम यहाँ फोर्स लगा रहे हैं तो ये क्या करेगा, अंदर की तरफ मूव करेगा पिस्टन। तो पिस्टन ने मान लो यहाँ से लेकर के यहाँ तक मूव किया, ये डी वन डिस्टेंस मूव किया, तो ये डी वन डिस्टेंस कितनी दे रखी है, सिक्स सेंटीमीटर दे रखी है, ठीक है। तो डी वन कितना दे रखा है, सिक्स सेंटीमीटर दे रखा है। कह रहा है how much does the larger piston move out, तो वो कह रहा है कि ये जो लार्जर पिस्टन है यहाँ पे भी ऊपर की तरफ फोर्स लग रहा है तो ये भी मूव करेगा ऊपर की तरफ। तो ये वाली जो डिस्टेंस है मान लो ये कितनी है, डी टू है, तो यही डी टू हमें, यही डी टू हमें फाइंड करनी है। तो देखो कैसे फाइंड करेंगे, तो यहाँ पे हम एनर्जी कंजर्वेशन का कॉन्सेप्ट लगाएंगे। एनर्जी कंजर्वेशन, एनर्जी कंजर्वेशन का मतलब यह है कि ये जो फोर्स हम लगा रहे हैं, इस फोर्स की वजह से जितनी एनर्जी यहाँ लग रही होगी, हम क्या कर रहे हैं यहाँ एनर्जी किसे दे रहे हैं, लिक्विड को दे रहे हैं। तो लिक्विड भी क्या करेगा, इस पिस्टन को एनर्जी देगा। तो जितनी एनर्जी हमने इस पिस्टन की हेल्प से इस लिक्विड को दी, उतनी ही एनर्जी ये लिक्विड भी क्या करेगा, इस पिस्टन को देगा। समझ में आ रहा है इतना? तो मतलब हमने जितना वर्क डन किया ना इधर से, हमने इस पिस्टन की हेल्प से जितना इस लिक्विड पे वर्क डन किया, उतना ही वर्क डन ये लिक्विड भी क्या करेगा, इस पिस्टन पे करेगा। तो दोनों एंड में वर्क डन क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है, F one into D one is equal to F two into D two. ये वर्क डन है, इस वाले फोर्स का वर्क डन जो कि इस पिस्टन ने इस लिक्विड पे किया है। ये F two into D two ये वर्क डन है जो कि इस लिक्विड ने इस पिस्टन को ऊपर धकेला है, तो ये वाला वर्क डन, ठीक है। इतना समझ में आ रहा है। हमें क्या करना है, ये डी टू निकालना है, ये डी टू ही तो निकालना है कि कितना ऊपर मूव आउट हुआ है। अब देखो डी टू कैसे निकालेंगे, D two is equal to हो जाएगा आपका F one D one divided by F two just value put करनी है, बाकी कुछ नहीं करना। एफ वन कितना दे रखा था हमें, एफ वन यहाँ पे ये टेन न्यूटन दे रखा था, ये टेन न्यूटन लिख दीजिए। डी वन कितना दे रखा था, डी वन आपका क्या था, ये तो डायमीटर है, एक्चुअल में हम आ, इसकी बात कर रहे हैं, ये जो डिस्टेंस यहाँ मूव हुआ है तो कितना ये दिखाया था उसने कि सिक्स सेंटीमीटर पुश्ड इन हुआ है, ठीक है। तो ये पिस्टन सिक्स सेंटीमीटर नीचे मूव हुआ है, ये फोर्स इंटू डिस्टेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा सिक्स सेंटीमीटर है तो इससे सिक्स अपॉन हंड्रेड कर देते हैं, ये मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। और ये एफ टू, एफ टू अभी जस्ट हमने फाइंड किया नाइन्टी न्यूटन, तो यहाँ पे नाइन्टी न्यूटन भी आएगा, ठीक है। तो ये D two is equal to हो गया ten into six divided by hundred into ninety हो जाएगा, ओके। तो ये टेन टेन जा हंड्रेड हो जाएगा और ये थ्री टू जा सिक्स, ये थ्री थ्री जा नाइन, तो ये कितना आ रहा है अब D two is equal to आ रहा है two upon thirty into ten कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड, तो ये आ रहा है आपका one upon fifty, one upon one fifty metre, ठीक है। तो इतना आपका क्या आ रहा है डी टू आ रहा है। डी टू मतलब जो इसने यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो डिस्टेंस मूव की होगी, ये वाला डी टू, ठीक है। ये डी है कैपिटल डी तो डायमीटर था इसका, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना, क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया है, ओके।